नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
Cm Hemant ने चतरा में 14 करोड़ की योजनाओं का किए उद्घाटन। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन सोमवार को एक दिवसीय दौरे पर चतरा पहुंचे। पुलिस लाइन में आयोजित कार्यक्रम में वह शामिल हुए। बता दें कि इस कार्यक्रम में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन 14 करोड़ की बयालीस योजनाओं का उद्घाटन करेंगे। साथ ही तीन सौ चौंसठ करोड़ की एक सौ सतहत्तर योजनाओं का शिलान्यास करेंगे। बता दें इस दौरान ग्यारह लोगों को सीएम हेमंत सोरेन नियुक्ति पत्र भी सौंपेंगे। इस कार्यक्रम के दौरान श्रम मंत्री सत्यानंद भोक्ता, विधायक अम्बा प्रसाद, सीएम के सचिव विनय चौबे सहित कई अतिथि मौजूद हैं। इस दौरान मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि राज्य के हर वर्ग को अपने पैरों पर खड़ा होना होगा, इसी के लिए हम काम कर रहे हैं। ग्रामीण क्षेत्र का विकास हमारा उद्देश्य है। हम सोचते हैं कि कैसे ग्रामीण अर्थव्यवस्था का सुधार हो, कैसे वहाँ की आय में वृद्धि हो, कैसे Jharkhand के गांव, वहाँ के किसान मजबूत हों। साथ ही हमारा प्रयास है कि Jharkhand का हर एक वर्ग शिक्षित हो। हम ऐसे Jharkhand की परिकल्पना करते हैं और प्रयास करते हैं। साथ ही उन्होंने कहा है कि अंधकार में डूबा ये चतरा जिला धीरे धीरे चमकता हुआ जिला के रूप में उभर रहा है। शिबू सोरेन ने 4 जुलाई को बुलाई झामुमो केंद्रीय समिति की विस्तारित बैठक। 4 जुलाई को झामुमो केंद्रीय समिति की विस्तारित बैठक बुलाई गई है। इस बैठक की अध्यक्षता झामुमो के केंद्रीय अध्यक्ष शिबू सोरेन करेंगे। वहीं मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन भी इस बैठक में शामिल होंगे। सभी जिला अध्यक्षों को बैठक में अनिवार्य रूप से मौजूद रहने को कहा गया है। बता दें Jharkhand मुक्ति मोर्चा के केंद्रीय अध्यक्ष शिबू सोरेन ने 4 जुलाई को पार्टी के केंद्रीय समिति की विस्तारित बैठक बुलाई है। इस बैठक में केंद्रीय समिति के सदस्यों के साथ ही पार्टी के सभी जिला अध्यक्ष और जिला सचिव भी अनिवार्य रूप से हिस्सा लेंगे। Jharkhand मुक्ति मोर्चा के केंद्रीय महासचिव विनोद कुमार पांडे ने 4 जुलाई को होने वाली बैठक के लिए सभी केंद्रीय समिति सदस्य और पदाधिकारियों के साथ साथ जिला अध्यक्ष और जिला सचिव को पत्र जारी कर दिया है। Jharkhand में संताल के रास्ते आया मानसून, Ranchi समेत कई जिलों में बारिश शुरू। Jharkhand में सोमवार दोपहर बाद मानसून प्रवेश कर गया। संताल परगना के रास्ते दक्षिण पश्चिम मानसून का राज्य में आगमन हो गया है। मानसून गोड्डा, साहेबगंज, पाकुड़ और dumka के कुछ स्थानों में प्रवेश किया। इसके साथ ही मौसम में भी बदलाव दिखना शुरू हो गया। बता दें राजधानी Ranchi समेत अन्य कई जिलों में बूंदाबांदी से लोगों को भीषण गर्मी से राहत मिली है। वहीं लातेहार में तेज आंधी के साथ बारिश शुरू हो गई। तेज आंधी के कारण कई पेड़ भी गिरे हैं। मौसम केंद्र की माने तो 20 जून से राज्य के कई हिस्सों में हवा और बारिश हो सकती है। वहीं हवा की गति 40 से 50 किलोमीटर प्रति घंटा भी हो सकती है। बता दें मौसम केंद्र ने 20 जून को राज्य में कहीं कहीं गर्जन और वज्रपात के साथ तेज सतही हवा चलने की संभावना जताई। वहीं 21 जून को राज्य के उत्तर पूर्वी भाग, देवघर, धनबाद, dumka, गिरिडीह, गोड्डा, जामताड़ा, पाकुड़ और साहेबगंज तथा दक्षिण पूर्वी भागों में कहीं कहीं भारी बारिश की भी संभावना जताई है। इस दौरान भी हवा अधिकतम गति 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटा होगी।
हेमंत सोरेन का ट्रांसजेंडर को तोहफा, मिलेगी एक हजार रुपये पेंशन। Jharkhand सरकार अब राज्य में रहने वाले ट्रांसजेंडर किन्नर को हर महीने एक हजार रुपये पेंशन देगी। दरअसल महिला बाल विकास एवं सामाजिक सुरक्षा विभाग ने इसका प्रस्ताव तैयार किया है। विभागीय मंत्री जोबा मांझी और विकास आयुक्त की अध्यक्षता वाली राज्य योजना प्राधिकृत समिति ने इसे मंजूरी दे दी। अब विभाग प्रस्ताव को कैबिनेट में भेजेगा। हालांकि चालू वित्तीय वर्ष साल में इसके लिए बजट का प्रावधान नहीं है, लेकिन अनुपूरक बजट के माध्यम से प्रावधान किया जाएगा। वहीं लाभुकों का चयन होने के बाद सरकार पेंशन राशि ट्रांसजेंडर के बैंक खाते में जमा करेगी। सरकार के पास उपलब्ध आंकड़ों के अनुसार राज्य में लगभग चौदह हजार ट्रांसजेंडर हैं। वहीं 2011 की जनगणना में यह संख्या ग्यारह हजार नौ सौ थी। Jharkhand की न्यायपालिका पर छह लाख मुकदमों का बोझ। देश में न्याय तक पहुंच प्रदान करने के मामले में उत्तर भारत के राज्यों की स्थिति चिंताजनक है। इसी क्रम में Jharkhand की न्यायपालिका पर भी वर्तमान में छह लाख से अधिक मुकदमों का बोझ है। बता दें, हर दिन मुकदमों की संख्या में वृद्धि हो रही है। वहीं अदालतों द्वारा मुकदमों का निष्पादन भी हो रहा है। कुछ अपवादों को छोड़ दिया जाए तो लोगों को न्याय पाने के लिए निचली अदालतों में वर्षों तक का इंतजार करना पड़ता है। Jharkhand हाई कोर्ट में सैंतीस वैसे केस हैं जो तीस साल से अधिक समय से भी लंबित हैं। इसमें सिविल के छत्तीस व क्रिमिनल के एक केस शामिल हैं। आधुनिक स्टील का मैनेजर टीपीसी के लिए वसूलता था लेवी। आधुनिक स्टील का मैनेजर अजय कुमार सिंह टीपीसी उग्रवादियों के लिए कोयला ट्रांसपोर्टरों से लेवी वसूलता था। अजय सिंह और कंपनी के जेएम संजय जैन जंगल में आयोजित टीपीसी उग्रवादियों की एक बैठक में भी हिस्सा लिया था। एनआईए ने आम्रपाली प्रोजेक्ट से जुड़े टेंडर फंडिंग मामले की जांच के बाद इन तथ्यों की जानकारी कोर्ट को दी थी। एनआईए द्वारा पेश तथ्यों के आलोक में कोर्ट ने आधुनिक पावर के मैनेजर का डिस्चार्ज पिटीशन खारिज कर दिया है। अब टेंडर फंडिंग के मामले में दूसरा आरोप पत्र दायर किए जाने के बाद आधुनिक पावर एंड नेचुरल रिसोर्स के मैनेजर अजय कुमार सिंह ने डिस्चार्ज पिटीशन दायर किया था। मामले की सुनवाई के दौरान अजय कुमार की ओर से यह दलील पेश की गई कि इस पूरे प्रक्रम में वह निर्देश है। सरायकेला में राज्यपाल ने स्टूडेंट से किया संवाद, बच्चों को अंडा और दूध मिले। Jharkhand के राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन सोमवार को सरायकेला दौरे पर रहे। इस दौरान उन्होंने जिलों में आयोजित कई कार्यक्रमों में शिरकत की है। सबसे पहले राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन सरायकेला स्थित संजय ग्राम स्थित अनुसूचित जनजाति आवासीय विद्यालय में स्कूली छात्र छात्राओं के साथ संवाद कार्यक्रम में शामिल हुए। राज्यपाल ने जनजातीय आवासीय विद्यालय के छात्रों के साथ मिलकर पौधारोपण किया और तस्वीरें खिंचाई एवं बच्चों के बीच टॉफी का भी वितरण किया। वहां बच्चों को प्रोत्साहित करते हुए अच्छे से पढ़ने की बात कही है। वहीं केवीपीएसडी बालिका उच्च विद्यालय में आयोजित कार्यक्रम में राज्यपाल ने कहा है कि कक्षा नौ से ऊपर तक के बच्चों को सप्ताह में एक अंडा और दो गिलास दूध मिले। इस संबंध में वे राज्य सरकार से बात करेंगे।
सहियाओं ने मानदेय बढ़ाने की मांग की। राज्यपाल ने पंचायत भवन में आयोजित कार्यक्रम में परिसंपत्तियों का वितरण किया। वहीं प्रधानमंत्री आवास योजना और संयोजन पेंशन योजना के नए लाभुकों के बीच स्वीकृति पत्र का भी वितरण किया। मौके पर राज्यपाल से सहियाओं ने महिलाओं का मानदेय दो हज़ार से बढ़ाकर आठ हज़ार रुपये करने की मांग रखी। सहियाओं की मांग को राज्यपाल ने सरकार के समक्ष रखने का आश्वासन दिया। मौके पर डीसी अरवा राजकमल, एसपी आनंद प्रकाश मौजूद थे। जुबली पार्क में मछलियों की मौत पर सरजू राय ने उठाए सवाल। विधायक सरजू राय ने कहा है कि जुबली पार्क स्थित जयंती सरोवर में हजारों मछलियों के मरने के कारणों की जांच और उनका खुलासा होना आवश्यक है। जिन संस्था के अधीन तालाब है उसे आरंभिक वक्तव्य जारी करना चाहिए। मत्स्य निदेशक ने बातचीत में कहा है कि जिला मत्स्य पदाधिकारी जांच कर कार्रवाई करेगी। जिला मत्स्य पदाधिकारी का जो बयान अखबारों में आया है वह संतोषजनक नहीं है। केवल इतना कहना कि तालाब में ऑक्सीजन की कमी हो गई है, मछलियों की संख्या बहुतायत हो गई है और पानी का तापमान बढ़ गया, इसलिए मछलियां मर गई, यह पर्याप्त नहीं है। सरजू राय ने कहा है कि जिला मत्स्य पदाधिकारी को तालाब के पानी, मृत और जीवित मछलियों, जलीय वनस्पतियां तथा तालाब की गाद का नमूना सरकार की प्रयोगशाला में जांच कराना चाहिए। प्रिंस खान के दस गुर्गे गिरफ्तार। व्यवसायियों को धमकी देकर पैसा वसूलने वाले प्रिंस खान के दस गुर्गों को पुलिस ने गिरफ्तार कर रविवार को जेल भेज दिया है। पकड़े गए बदमाशों में एक महिला भी शामिल है। वह पैसों के लेन देन में अहम भूमिका निभा रही थी। पुलिस प्रिंस खान के पूरे सिंडिकेट को ध्वस्त करने में जुटी है। इस क्रम में एक दर्जन से अधिक पुलिस पदाधिकारियों को काम पर लगाया गया। बता दें, प्रिंस खान तक रुपए पहुंचाने वाले तकरीबन 300 अलग अलग नाम के बैंक खातों को पुलिस खंगाल रही है। Jharkhand में युवा कांग्रेस ने पूरी की तिरपन किलोमीटर लंबी भारत जोड़ो यात्रा। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष और पूर्व सांसद राहुल गांधी का आज तिरपनवा जन्मदिन है। इस मौके पर Jharkhand युवा कांग्रेस ने तिरपन किलोमीटर लंबी भारत जोड़ो यात्रा पूरी की। 18 जून को संघर्ष की धरती बिरसा मुंडा के जन्मस्थली खूंटी के उलिहातू से शुरू हुई यात्रा आज Ranchi के मोराबादी मैदान में बापू वाटिका पर समाप्त हो गई। यात्रा की समाप्ति पर कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने बापू वाटिका में ही केक काटकर राहुल गांधी का जन्मदिन मनाया। मुआवजे की पैसों के लिए रिश्तों का खून। Jharkhand के साहेबगंज में बुजुर्ग महिला की निर्मम हत्या कर दी गई। हत्यारे ने घर के आंगन में खाट पर लेटी महिला का गला रेत दिया। महिला की चीख सुन निकले पति पर भी जानलेवा हमला किया गया। यह मामला साहेबगंज जिला के तीन पहाड़ थाना क्षेत्र अंतर्गत सावलापुर सड़क टोला गांव का है। मृतक महिला की शिनाख्त शिवलाल सोरेन की पैंसठ वर्षीय पत्नी रंधावन टुडू के रूप में की गई। हत्या का आरोप सिरिल सोरेन नाम के व्यक्ति पर लगा है। इस जघन्य हत्याकांड का संबंधित मृतका का पति है। बताया जाता है कि आपसी रंजिश में सिरिल ने रंधावन की धारदार हत्या से गला रेतकर हत्या कर दी और फरार हो गया।
हत्याकांड के चश्मदीद शिवलाल सोरेन ने पुलिस को बताया है कि उसकी पत्नी रंधावन आंगन में खाट पर सोई थी, तभी अचानक मैंने उसकी चीख सुनी। मैं बरामदे में सो रहा था, चीख सुनकर आंगन में निकला तो देखा एक व्यक्ति भाग रहा है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.